हेलो फ्रेंस असलाम आलेकूम वेलकम बेक टो मैं चैनल फूट कोस्टर विज सबा आज जो मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये एक मिडल इस्टन रेसिपी है इसे हमस कहा जाता है इसे जादा तर फलाफल या तो पीटा ब्रेट के साथ सर्फ किया जाता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की फूट कोस्टर राइट सबा के साथ यहां पर मैंने एक कप काबुली चना जिसे हम चिकपीस भी कहते हैं ओवर नाइट के लिए भिगा लिया था अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे एटलिस छे घंटे के लिए जरूर भिगा के लिए अगले दिन मैंने इसमें वन फोर टीस्पून बेकिंग सोडा, हाफ टीस्पून नमक और दो कप पानी डालके इसे प्रेशर को कर लिया छे से साथ सिटी आने तक अगर आप ये प्रोजिजिन नहीं करना चाहते तो आप कैन चिकपिस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर मैंने चौपर लिया है इसके अंदर हम अपने सारी चिकपिस को एड़ कर लेंगे अगर आपके पास चौपर नहीं है तो आप कोई भी मिक्सर या ब्लेंडर कर सकते हैं इसके साथ ही मैंने स्वात के अनुसार नमक और तीन छोटी कलिया लसन की इसके अंदर शामिल की है अब मैंने एक मीडियम साइस का नीमू जो पूरी तरह से मैंने निचोड लिया है जो तकरीबन वन टेबल स्पून के करीब है ये भी हम इसके अंदर डाल देंगे यहाँ पे मैंने तीन टेबल स्पून भर के ताहीनी पेस डाला है यह आपको कोई भी ऑनलाइन शॉपिंग एप से आसानी से मिल जाएगा मैंने एमेजोन से इसे ओर्डर किया था इसके साथ ही मैंने चार टेबल स्पून भर के इसके अंदर ऑलिव ओल डाला है अब इसे बन करके हम इसको ब्लेंड कर लें यहां मुझे 5-6 मिनट हो चुका है हम उसको ब्लेंड करते हुए और आप देख सकते हैं कि हमारा मिक्स्चर अभी भी दानेदार है अब इसे स्मूथ करने के लिए हम इसमें आइस क्यूब्स डालेंगे मैंने यहां 2-3 आइस क्यूब्स का इस्तेमाल किया है और इसे फिर से एक बार 5-6 मिनट के लिए ब्लेंड कर लेंगे जब तक कि हमें एक पर्षक स्मूथ टेक्चर ना मिल जाए तो यहां पर 5-6 मिनट मैंने इसे ब्लेंड करके ले लिया है और हमारा हमूथ बिल्कुल रेडी है और आप देख सकते हैं यह कितना स्मूथ बनकर तयार हुआ है अब इसे हम एक बाउल के अंदर सफ करेंगे आप चाहें तो इसे एक से दो दिन के लिए फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं अब स्पून की मदस्से मैं इस हमूथ को एक रेस्टरन स्टाइल लुग दूँगी और इस पे उपर से एक्स्टर वर्जन ओलिव ओल ड्रिजल कर लूँगी अगर आपके पास एक्स्टर वर्जन ओलिव ओल नहीं है तो कोई बात नहीं है आप कोई भी नॉर्मल तेल को पहले अच्छी तरह से गरम कर ले और उसे ठंडा करने के बाद इसके अंदर एड़ कर सकते हैं यहाँ पर मैंने 4-5 चिकपीज का दाना लिया है और यह भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी ताकि हमारे हमुस का लूप अच्छा है उपर से सीजनिंग के लिए मैंने शूमेक का इस्तेमाल किया है अगर आपके पास शूमेक नहीं है तो आप चिली फ्लेक्स या तो कश्मिरी लालमेची भी डाल सकते हैं अब मैं आपको इसे तोड़ के बताती हूँ यह मेरी वन ओफ दा फेवर डिश है आप भी इसे ज़रूर ट्राइ करें आपको भी हमों ज़रूर पसंद आएगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंस के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ अल्ला हाफिज